फिर से आपका एक बार स्वागत है मेरे चैनल पे और आज मैं आपको फिर से गुमाने वाली हूँ यूरोप का एक बहुत ही खुबसुरत सा शहर और जिसका नाम है संतोरीनी तो यह जो शहर है यह आता है ग्रीस में तो आप लंडन से यहाँ कैसे आ सकते हैं और दुनिया की किसी और भाक से भी आप यह खुबसुरत शहर कैसे देख सकते हैं यह जानने के लिए आप यह वीडियो एंट दद जरूर देखिएगा तो चलिए देखते हैं, एक खुबसूरता शहर, संटुरीनी तो संटुरीनी आप कैसे एक्सप्लोर कर सकते हैं और यहां ऐसा क्या है जो सारी दुनिया के टुरिस्ट यहां अट्रेक्ट होते हैं चलिए हम देखते हैं इस वीडियो में तो Centurini में आपको सबसे ज़्यादा attract करेगा ये blue domes जो कि यहां के blue sea और blue sky को reflect करते हैं और उसके बाद बारी आती है यहां के white houses की तो Centurini में आप कोई भी घर colorful नहीं पाएंगे यहां सारे घर white color के हैं तो Greece में तो बहुत सारे beaches हैं बट Centurini के जो बीचे से वो crystal clear है और इसी वज़े से यहां टूरिस जो हैं बहुत जादा आते हैं तो यहां के जो next famous चीज है वो है wine और दुनिया के कुछ बहुत ही खुबसूरत sunset में से एक आता है Centurini का sunset और यहां के top branded shop से लेकर street shop में भी shopping करना आप अपने trip में miss करना नहीं चाहेंगे तो यह खुबसूरत जगा आप कैसे आ सकते हैं चलिए देखते हैं अपकोर्स यहां आने के लिए लगेगा आपको Schengen Visa except अगर आपके पास US, UK या European passport है तो अगर आप इंडिया से आ रहे हैं तो किसी भी बड़ी city से आपको Athens या Santurini की flight via Middle East से मिल सकती है और अगर UK से हैं तो आपके लिए बहुत ही easy है आप direct Athens या Santurini जा सकते हैं और अगर आपका budget ज़्यादा है तो आप Santurini cruise से भी जा सकते हैं तो best time होता है Greece या Santurini घुमने का May end से September तक तो जुलाई और August जो होता है यहां काफी tourist आते हैं और weather भी बहुत गरम होता है, prices high होता है इसलिए आप जुलाई और August को avoid करिएगा तो आना कैसा है और कब आना है यह तो decide हो गया बट hotel कहाँ पर book करना है चलिए मैं आपको बताती हूँ तो फीरा में अगर आपको hotel मिले तो बहुत ही अच्छा है क्योंकि यहां से cliff में white houses आपको walking distance में देखने मिलेंगे तो luxury hotel के लिए या famous है जहां से आपको sunset देखने को मिलेगा तो hotel select करते वक्त आप यह देखेगा कि कौन सा hotel airport shuttle दे रहा है यहां पर हमने 25 euro दिया था whole family के लिए from airport to hotel hotel के prices यहां आपको 50,000 pounds तक मिलेंगे मतलब 5000 से लेकर 1,00,000 रुपे पर night के लिए hotel की price depend करता है कि आप किस season में जा रहे हैं and of course अगर आप summer में जा रहे हैं तो ऐसा room चूज करिएगा जहां पर AC हो तो हम कहां रुके थे इस hotel का link आपको description box में मिल जाएगा और अब भारे आती है संतोर्नी घूमना कैसे है तो यहां बहुत सारे आपको local dealers मिलेंगे जो आपको किसी भी country के two wheeler license पे two wheeler दे सकते हैं तो यहां bike जो है आपको 25 euros and ATV आपको 35 euros में मिल जाएगी और यहां जो driving है वो right hand side की होती है अचा कार hire करने के लिए आपके पास international driving license या के यूरोप या UK का driving license होना चाहिए rate start होता है 45 euros से तो हमने यहां पर day tour book किया क्योंकि हमारे पास जो license था वो Indian Ford Wheeler का था जिसका charge था 35 euros per adult and 17 for kids तो morning 11 o'clock हम निकल पड़े हैं संतोर्णी को explore करने के लिए अगर आप कैप से जा रहे हैं तूर से जा रहे हैं तो मैं आपको बोलूगी कि आप उसके right side में बठेगा क्योंकि आपको उससे बहुत ही अच्छे संतोर्णी की views देखने को मिलेंगे तो हम बहुत चुके हैं अपने first destination में और जो थी monastery और यहां से आपको संतोर्णी airport और पूरी city देखने को मिलेगी तो मेरे आने वाले हर वीडियो की notification सबसे पहले आपको मिले उसके लिए आप मेरे चैनल को subscribe करना और bell icon को press करना बिल्कुल भी न पहले तो यह जो monastery है यह island के सबसे highest point पे है तक्रीबन यह 567 मीटर उपर है sea level से तो यह जो monastery है यह 18th century में बनाया गया था और क्योंकि यह island के सबसे top पर है highest point पे है इस वज़े से आपको पूरा island यहां से देखने को मिलेगा और जो scenery है यह बहुत ही ज़्यादा खुबसूरत है हलो आदित्या तो मोनेश्री हम अंदर से पी जाकर देखना चाहते थे और प्रे करना चाहते थे कि और सबसे कि ए ? वह यह ज़िए विन है यह ज़िए बहुत बढुप फ mismoट द्सक्ड बउढमी को शुका यहां पर वेडिंग वेन्यू है अगर यहां पर किसी को शादी करनी है तो यहां वो अपना उप करके शादी भी कर सकते हैं वाव हो कि ब्यूटिफून रियू थे हैं तो हम वह वाइनरी नहीं जा सकते हैं बोल रहे हैं तो हम यहां पर आपग कोई चकोर्पन के लिए दो और हमें तोप हां екस्तर बिलें है यहां पर ही हमें gratuit मुले गा य्ई जाये उजा आपस कार सारे जो क्योंकि इंको बुख लगी हुई है वाँ वेरी नाइस रिस्तोरेंट तो ब्यूतिफुल इसन्ट अदेड़ी अमर्टेश अथी होँट अउच वाँ वाव वो जो वेडिंग वाला देख रहेते हैं तो वहाँ पर स्टेज एरिया है तो अगर आपका वेडिंग करने का कोई प्लान है फ्यूचर में तो आप यहां अगर यह बुक कर सकते हैं प्राइज मुझे नहीं पता की क्या चर्जे से हम यहां ले रहे हैं व्यू कामजा है व्यू कर दो तो यहां है वाईन की शॉप बहुत ही पराने बहुत ही एक्पंसिव बहुत है वाइन है, यह है 85 EUR, अप्रॉपमेटली 8000 रुपीज, तो जो वाइन के शॉकिन है उनके यह बहुत अच्छी जगह, और यह है 120 EUR अच्छी है 5,500 EUR, पावा, पावा, मुझे लगभा के शॉक्षाप में तूर दाल क्या हो दरता है, चटे-चटे बॉटल्स भी है, खोड़ी, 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 और यह जुदो, आख़ी, खोड़ी, जुदो, खोड़ी, अच्टे-चटे बॉटल्स है, खोड़ी, खोड 0.9 year old it's a chocolate candy chocolate Wow sweet beautiful Santorini वाव इस अलसो नाइस येज़ और गर्मी बहुत थी इसलिए हमने आइस क्रीम और जूस का मज़ा लिया और यह है मेंग वाइनरी यहां जाना एलाउनी है अंदर से इसको देख नहीं सते हैं यह सारी जो जगह है बहुत ही जादा तुबसूरत है एक लाइट म्यूजिक चल रहा है लोग फूद इंजोई कर रहे हैं ड्रिंक इंजोई कर रहे हैं वाव तो यह जो लाइट हाउस है यह बनाया गया था 1892 में तो यह जो लाइट हाउस है इसे वर्ल्ड वॉर्ट के बाद ऑपरेट करना बंद कर दिया गया वैसे अभी भी यहां पर जो छोटे shapes आते हैं, cruise आते हैं उनको direction देने के लिए यहां काम होता है बट जो इसका main जो इसका operating system था यह World War 2 के बाद बंद कर दिया गया तो टूरिस्ट यहां पर आते हैं खुबसूरत view के लिए तो अगर आपके trip में आप संतोर्णी दो रात के लिए रुखने वाले हैं इसका मतलब आपको दो sunset देखने को मिलेंगे तो एक sunset तो है यहां में जो हम आगे चल कर देखने वाले हैं और एक sunset आप यहां से भी देख सकते हैं जो कि बेहत खुबसूरत होता है तो आगे हैं हम अपने fourth stoppage में और जिसका नाम है red sand beach तो यहां जो जाने का रास्ता है काफी उपर नीचे है आप अपने साथ अच्छे footwares जरूर रखिएगा grease में घुमने के लिए क्योंकि यहां आपको plain roads काफी कम मिलेंगी चलने के लिए तो इस beach के जो sand है यह red है इस वज़े से इसका नाम red sand beach है अपकोर्स और यह जो है यह black और red volcanic rock से बना हुआ है तो टूर वाले ने हमें यहां जाकर swim करने अलाव नहीं किया क्योंकि यहां के जो यह cliff है यह कभी भी गिर सकते हैं यहां बहुत कम लोग swim कर रहे हैं अगर आप प्राइवेट अपने कार या ATV बाइक से आ रहे हैं तो यहां आप यह जो छोटे छोटे बोर्स देख रहे हैं यह बुक करके यहां स्वें कर सकते हैं और यहां से काफी packages होते हैं जो आपको ब्लैक सेंड बीच पे और आइलेंड के काफी हिस्सूपर लेके जा सकते हैं तो आगे हैं हम फाइनली ब्लैक सेंड बीच और यहां से जाना है हमें बीच और आधी बहुत excited है बीच में नहाने के लिए और काने देओ आपकर काने देओ और देओ वाव वाव ब्लैक बीच बाव यहां देओ वीचफल वाव चाह्पकर के लोड़ीच प्लैक बाव प्लैक बीच वाव तो यहां पर यह जो संबेड है यह आपको फ्री मिलेंगे शौवर भी यहां पर फ्री है बट आपको रेस्टरेंट से कुछ खाना और करना पड़ेगा तभी आपको यह जगह जो है वो फ्री मिलेगी तो आदी और आनन सोचे है कि यहां से कुछ पीजा लेंगे और कुछ गोल रिंग्स और उस नो कोल रिंग्स ओके तो यहां पर शौवर एरिया है जहां पर आप शौवर ले सकते हैं तो चलिए इंजॉय करते हैं ब्लैक सैंड बीच इस शांत बीच है लहरे बहुत ही ज्याद आदी अगर आप यहां शां में आये रात में तो यहां बहुत पाटी चलती रहती है वहरी बीटिपल वाव रिलेक्स तो यहां लंच करने के बाद हम चल पड़े हैं आगे इया की तरफ तो ट्राइवर ने हमें यहां पर फोटोग्राफ्स के लिए रोका था क्योंकि यह जो ब्लू डॉम है यहां का में टूरिस्ट एट्रक्शन है तो इस तरफ है इया कितना ब्यूटिफूल है यह वाइट हावसेस आपको पता है ग्रीस का जो प्लाग है वह ब्लू और वाइट है इसी वज़े से यहां पर यह सारे घर है इस तरीके से बनाए गया है और यह मेरा आदी है तो ड्राइवर ने गाड़ी पार्क कर दी है और अब हम आगए है अपने दिन के आखरी पड़ाओ पर जो है की संसेट पॉइंट तो यहां से हम यह जो सीटी है यह है आया इसका नाम स्पेलिंग है ओ आई ए बट इसे यहां के लोग बोलते है यहां पर तीन चीज़ें है देखने के लिए एक है सेंट निकोलस चर्च डूसरा है और वाट इस अनीम उप्ट देविलेज फैनिकिन फैनिकिन विलेज और तीसरा है थ्री डोम् और जो लास्ट हम संसेट के लिए रुखेंगे तो अभी हम जा रहे हैं विलेज देखने के लिए तो प्यूटिफूल के है वाँ और वहां से चड़ते चड़ते आगे हैं हम यहां और यहां से पूरा बहुत ही संदर व्यू है अगर आपको यहां स्टनिंग फोटोग्राफ्स खिजवाने हैं तो आप वाइट याफे ब्लू कलर दो का ड्रेस पहन के जरूर आएगा वस्तली लोगों का आप यहां देखेंगे तो वाइट और ब्लू कि द्रेस में ही देखेंगे और यह चर्ट से बतारे हैं यहां के गाइड तो यहां बहुत सारे टुरिस्त हैं और थोड़ा गूजिग है कि कहां पर क्या है तो डॉम्स जरूर दीख रहे हैं बट त्री डॉम्स का व्यू कहां से यह देखना पड़ेगा तो दो इसासे वरी व्यूटिफुल प्लेस तो टेक पोटोम तो गलियां चलते चलते हमें बताचला है कि कैसल है लास्ट में तो चैसल से संसेट भी अच्छा देखने को मेलेगा तो चलिए चलते हांगे कि गलिया कहां लेकर जा रही है आभी वाव इधर भी कुछ है बहुत सारे यहां पर ऐसी छोटे-छोटे लैफ टन्स है जहां से आप व्यू ले सकते हैं आधी डोंट टच वाव सी प्यूटिफुल हाउस और वो है कैसे तो यह है फ्री डोम सा फ्रॉपर व्यू जहां लोग फोटो किचाने के लिए पैठे है तो यहां आये कैसे हम तो यहां छोटी-छोटी गलिया है जाते वक्त मैं आपको बताऊंगी और उसके सामने से आप फोटोग्राफ्स ले सकते हैं तो यह गली से थैंक यू यह गली से वैसे हां हर गली सेम दिखेगे आपको यह गली से इसका व्यू अच्छा था था त्वी इलिमेंट्स के सामने यह जोलरी शॉप है तो इस गली से हम गयते पोटोज के लिए तो आगे आते जाएंगे तो आपको मिलेगा लेफ्ट साइट से यह जो रस्ता जारह यह जा रहा है कैसल के लिए और यहां से जो स्ट्रेट रस्ता जा रहा है वो जा रहा है विंड मिल के लिए तो यहां हमने एक शॉप कीपर से पुछा और उसने बोला कि विंड मिल से जो संसेट का व्यू है वो बहुत ही अच्छा हैगा वैसे यहाँ एक Sunset Village करके भी है जो हमें हमारे ड्राइवर ने बताया था बट वो रास्ता हम कहीं पर मिस कर गए है तो हम अब डारेक्ली जा रहे हैं Windmill की तरफ जगह अल्रेडी बुख हो चुकी है लोग बैठ चुके हैं Sunset देखने के लिए और यह Windmill से होते हुए शायद Sunset देखने को मिलेगा So finally हमें एक ऐसी जगह मिली जहां से हम Sunset देख सकते हैं वैसे यहाँ काफी सारे बार्स भी है जहाँ पर आप बैठ कर Sunset का मज़ा ले सकते हैं आपको ड्रिंक्स खरीदनी पड़ीगी तो लोग यहाँ पर Sunset के एक से डेड़ घंटा पहले ही जगह बना कर बैठ जाते हैं आप Sunset होने का वेट मत करिएगा नहीं तो आपको यहाँ कोई जगह बैठ के देखने को नहीं मिलेगी तो हम तो Windmill से देख रहे हैं Sunset बट वहाँ काफी रश मुझे कैसल के उपर भी दिखा तो कैसल से भी जो Sunset है यह काफी अच्छा दिखता होगा और काफी वेट करने के बाद Finally Sunset देखने को मिला जो कि बहुत ही ज़्यादा खुबसुरत था और Sunset के बाद का रश यह देखो इतने सारे लोग तो अगर आप अपने कार या बाइक से आ रहे हैं तो आप यहाँ Sunset होने के एक गंटे के बाद निकल लिए ताकि सारे टूरिस्ट बस का जो रश है वो यहाँ से निकल जाए तो हम आप पहुचेते फीरा के मेन मार्केट में डिनर के लिए क्योंकि पूरे दिन की थाकान के बाद अब हमें अच्छी भूग लग चुकी थी और हम कोई इंडियन रेस्टोरेंट खोज रहे थे चली देखते हैं इंडियन रेस्टोरेंट मिलता है या नहीं और हमको यहां पर लग के लिए मिल गया इंडियन रेस्टोरेंट मॉमो तो जो खाना था वो काफी अच्छा था और जो रेस्टे वो भी बहुत जादा महंगे और बहुत जादा सस्ते भी नहीं थे कुछ-कुछ यूकी जितने ही थे तो वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने बताया था कि सैंचुरीनी में वाइट हाउस के क्लीफ बहुत ही फेमस है तो हम नेक्स टे वहां गये और उसके बाद हम चल पड़े थे मिकनस के लिए जो की एक बहुत ही घुपसूरत सा आइलेंड है तो वो हमने पबलिक ट्रांस से कैसे एक्सप्लोर किया वो जानिएगा आप नेक्स वीडियो में तो मिकनस का पूरा डिटेल जानने के लिए आप इस वीडियो का सेकेंड पार्ट देखना बिल्कुल भी ना भने